उस प्रॉब्लम की अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। Is it true that for any set A and B A union of P B is equal to P A union B. अच्छा, और बोलता है justify your answer. देखो कैसे करेंगे इस टाइप की प्रॉब्लम को समझते हैं। अंडरस्टैंडिंग के लिए जब हमें प्रूव करने की बात आती है तो एक सेट में कुछ वैल्यू डाल लेते हैं, काफी काम आएंगी हमारे। लेट से हम ए सेट जो है ना उसके अंदर कुछ वैल्यू डाल लेते हैं। ए सेट मेरा ये है, बी सेट मेरा ये है। ए में मैं वैल्यू डाल लेता हूँ 2 और 4, ठीक है। बी में मैं वैल्यू डाल लेता हूँ 1 और 3, ठीक है ना। एक तरह से अलग अलग जैसे ऑड इवन टाइप हो गया, मैंने वैल्यू डाल ली। सबसे पहले यहां पर क्या करना है, हमें <clears throat> power set निकालना है ए का। पावर सेट क्या होता है, मैंने आपको जैसे पहले भी बताया हुआ है कॉन्सेप्ट्स के अंदर। पावर सेट होता है पॉसिबल सबसेट ऑफ ए, ठीक है ना। पॉसिबल सबसेट ऑफ ए हो गया पावर सेट ऑफ ए। क्या होगा पावर सेट ऑफ ए, देख लेते हैं। देखिए ए में क्या है, सबसे पहले 2 है, ठीक है। फिर पावर सेट है इसका 4, एक पावर सेट है इसका 2 4, और दूसरा पावर सेट क्या है, नल सेट। नल सेट ऐसे बना दीजिए। ये पावर सेट हो गया ए का। सिमिलरली अगर मैं इस तरफ जाऊं तो मैं पावर सेट आपको बनाकर दूंगा बी का। पावर सेट बी का क्या हो जाएगा, यहां पर बना दीजिए, मतलब कि अंडरस्टैंडिंग के लिए वही है पॉसिबल सबसेट ऑफ बी। क्या होगा देख लेते हैं, पॉसिबल सबसेट ऑफ बी, ठीक है ना। तो अब देखिए ये पावर सेट ऑफ बी हो गया यहाँ पर, और ये भी नल सेट हो गया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो फ्रेम है ना, यहां से लेके यहां तक ये पावर सेट ए है, ये पावर सेट यहां से यहां तक ये पावर सेट बी है। अब हमें यहां पर क्या करना है, सबसे पहले अंडरस्टैंडिंग ये लेते हैं, power set A union power set B, ये क्या है समझिए इस चीज को, क्या है समझिए इसको। पावर सेट ए यूनियन कर दीजिए, यूनियन कर दीजिए किसके साथ में, पावर सेट बी के साथ में। कैसे होगी प्रॉब्लम, क्या होगा दोस्तों देखिए समझते हैं। इसका मतलब ये जो कंपोनेंट है और ये जो कंपोनेंट है इसका यूनियन बनाएंगे, क्या मिलेगा आपको, इसका यूनियन मिलने वाला है आपको। देखिए यहाँ पे क्या मिलेगा, यहां मिलेगा आपको 1 individual set, 2 individual set, 3 individual set, 4, ठीक है ना। ये सारे सारे मिलते चले आएंगे। फिर क्या है, 1 3 एक इस तरह से पेयर सेट मिलेगा, फिर 1 2 4 एक पेयर सेट ऐसे मिलेगा, फिर नल सेट, अच्छा एक नल सेट मिलेगा, ठीक है ना। इस तरह से मैंने बना दिया, ठीक है जी। अब मुझे क्या करना है, यहां लिख दीजिए यही चीज। ये क्या है, ये बेसिकली यही तो है आपका power set of A union power set of B. एक इक्वेशन आपकी यहां से आ जाती है, ठीक है। दूसरा अब हमें क्या करना है, यहां पे हमें A union B निकालना है। कैसे निकालेंगे समझते हैं। देखिए यहां पर ए और बी को ले चलते हैं, ठीक है। ए यूनियन बी निकाल दीजिए। ए यूनियन बी क्या होने वाला है, ए यूनियन बी होगा, देखिए सारे एलिमेंट ए और बी के 1 1 3 2 4, और अगर हम लिखें ए यूनियन बी Is equal to कितना हो जाएगा 1 2 3 4, ठीक है ना। सो ए यूनियन बी ये हो गया और power set of A union B ये हो गया। और अब ये क्या कहता है, यहां पर ये पूछता है क्या ये दोनों चीजें बराबर हैं। गौर करिए, ये देखिए क्या ये बराबर है, इसको भी पीछे ही लिख देता हूं मैं यहां से, अंडरस्टैंडिंग और आपकी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। ये 1 था और ये मैंने यहाँ पे 2 बनाया था। सो अब देखिए क्या ये बराबर है आपस में, नहीं, बिल्कुल बराबर नहीं, ठीक है ना। एलिमेंट देखिए, इसके लिए एलिमेंट है 1 2 3 4, इसके एलिमेंट क्या है 1 2 3, इंडिविजुअल सेट है, सिंगल सेट है 4, और फिर पेयर सेट है, फिर यहाँ पे नल है। तो यहां पर हम कह सकते हैं 1 और 2 is equal to बराबर नहीं है। यहां पर इसको आंसर में वेरीफाई कर देते हैं। Power set of A union power set of B is not equal to A union B. इस तरह से हम इसको बना सकते हैं, समझ सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले अंडरस्टैंडिंग यही लेनी है, हमें 1 बाय 1 लेके चलना है। एक डमी सेट हमने ले लिया, उसका पावर सेट बनाया, एक तरफ इक्वेशन 1 निकाली, दूसरी तरफ हमने इक्वेशन 2 जो है ए यूनियन बी करके बनाई। इस तरीके से हम इस टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। Thank you.